नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. एक तरफ जहां Mahagathbandhan Seat Sharing को लेकर संशय बना है, तो वहीं दूसरी तरफ राजद की तरफ से लगातार सिंबल दिया जा रहा है। आपको बता दें कि 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग की तरफ से शेड्यूल जारी कर दिया गया है। पहले चरण की बात करें और पहले चरण में bihar की बात करें तो bihar में चार सीटों पर मतदान होने को है। ऐसे में एक तरफ एनडीए ने अपने Seat Sharing को लेकर ऐलान कर दिया, लेकिन अभी तक Mahagathbandhan की तरफ से Seat Sharing को लेकर कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है। वहीं आपको बता दें कि राजद ने आने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारियां जो हैं वो करनी शुरू कर दी है और अब इसी बीच एक और एनडीए में जहां सीट बंटवारा हो गया है तो Mahagathbandhan में RJD कांग्रेस में सीटों का बंटवारा नहीं हुआ है। एक तरफ जहां लोकसभा चुनाव होने में अब कुछ ही समय बाकी है, ऐसे में सभी पार्टियां सीट बंटवारे और उम्मीदवारों के नाम तय करने में जुटी हुई है। एक और जहां bihar एनडीए में सीट बंटवारा हो गया है, वहीं Mahagathbandhan में अब भी सीट बंटवारा को लेकर कुछ भी तय नहीं हुआ है। माना जा रहा है कि आज शाम तक सीट बंटवारा तय हो सकता है। इस बीच एक बड़ी खबर सामने आई है, जहां राजद ने अपने कुछ प्रत्याशियों को सिंबल भी दे दिया है। बताया जा रहा है कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने स्वयं ही पार्टी का सिंबल दिया है। मिली जानकारी के अनुसार राष्ट्रीय जनता दल द्वारा बोधगया के विधायक कुमार सर्वजीत को gaya लोकसभा क्षेत्र से इंडिया गठबंधन का उम्मीदवार बनाया गया है। कुमार सर्वजीत लालू प्रसाद यादव के स्वयं ही पार्टी का सिंबल दिया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं। वहीं जदयू के पूर्व विधायक अभय कुशवाहा औरंगाबाद से RJD उम्मीदवार बनाए गए हैं। nawada से श्रवण कुशवाहा को राजद प्रत्याशी बनाया गया है। सूत्रों की माने तो राजद को bihar प्रदेश के अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे और bihar सरकार के पूर्व मंत्री सुधाकर सिंह को बक्सर से मैदान में उतारा जाएगा। खबरों की माने तो कुछ सीटों पर RJD कांग्रेस में अभी भी पेच फंसा हुआ है। सीटों को लेकर RJD का कांग्रेस पर दबाव जो है वो कायम है। एक तरफ जहां लोकसभा चुनाव के प्रथम चरण की चार सीटों पर औरंगाबाद, gaya, nawada, जमुई पर RJD ने लड़ने का फैसला किया है। सूत्रों के हवाले से लगातार ये खबरें निकलकर सामने आ रही है जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। इंडिया गठबंधन में अब तक सीटों का बंटवारा नहीं किया गया है, लेकिन इसके बावजूद लालू प्रसाद यादव अपने प्रत्याशियों को पार्टी का सिंबल दे रहे हैं। वहीं बीते दिन राजद ने संसदीय बोर्ड की बैठक भी बुलाई, वहां भी कोई भी प्रत्याशी को पार्टी सिंबल दिए जाने की खबर सामने आ रही है। हालांकि अभी इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। सूत्रों की माने तो राजद ने nawada में श्रवण कुशवाहा, सारण से lalu YADAV की बेटी रोहिणी आचार्य, महाराजगंज से प्रभुनाथ सिंह के बेटे रणधीर सिंह और शिवहर से रमा देवी और पूर्णिया से पप्पू यादव के नाम लगभग तय माने जा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि लोकसभा चुनाव को लेकर किस तरीके से हर पार्टी तैयारियों में जुट चुकी है। एनडीए Seat Sharing को लेकर बड़ा ऐलान कर चुका है, लेकिन अभी तक Mahagathbandhan की तरफ से Seat Sharing को लेकर ऐलान नहीं किया गया है। वहीं दूसरी तरफ लालू प्रसाद यादव अपने प्रत्याशियों को अपना सिंबल जो है वो देते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।